हेई गाइज वालकम बैक टू मैं न्यू व्लोग और पूरी एनर्जी के साथ आया हूं मैं और यह मैं ना कैमरे में इसलिए नहीं देख पा रहा हूं जादा क्योंकि फ्लेश लाइट जल रही है लाइट इशू ब्रदर रिंग लाइट कैसे जलाऊं कनेक्शन नहीं है अपने पास अभी ज़्यादा सारे और आप भी कोगे परिशानिया भी बताता रहता है तो भाई परिशानिया नहीं है यह आप लोग कमेंट भी करते हो कि इतनी प्रोबलम में कैसे रहे हो भाई यह प् अब तो यार थैंक्यू सो मच आप लोग इतना इंटरस्ट लेते हो देखके एगदम फैमिली की तरह बिल्कुल ऐसा लगता है कि जानते हो ऐसे हमें मैं तो नहीं देख पाता मेरे व्लोग को उनकों देख रहा है पर आप लोग देखते रहते हो ऐसे देखते हो शेयर करो स यार मेरे को यह सब करने में व्लो ​​गिंग करने में और पुतर मेरा देखके रहा है मेरे इंटव नाटर सीख ले थोड़ा सा ना फ्लोगिंग करने फिर हमने ऐसी करा करना थोड़े दिनमें कैमरा तुने ही संभालना है ठीक है पुतर हम चट पे आये थे घूमने के लिए थोड़ा सा हवा चल रही है बढ़िया अभी-अभी मैं जिम से आया था और मतलब मैं जिम से आता हूं एक अद्धा घंटे ही होता है मेरे पास उसमें से मैं थोड़ा सा बार घूमने चला जाता सब्सक्री के बता जैए कि आगे बता है कि क्या नों कि यहां बोलेगी जाके तो गाइज मैं जरा 2 मिट कैमरा बंद कर दू क्या सर्फराइज है कुछ क्या बोल है तो गाइज ये रोने लग गिया और कह रहे है कि आपके पास हमारे लिए टाइम नी आ जो भी बोलना है फैमिली है अपनी ये भी फैमिली के सामने अरे उज मैं से घबता रही हा तो गाइज फिर से 2 मिनिट बाद आपा है तो गाइज मामला दू बहुत है और मैं जए स्लोई इसले बोल रहों क्योंकि पुतर सो जह आ और पूं मैं अया देखो उपर हम्मी तो सी कह रहे थी कई कूलर वाला की सी मॉया है की सी नो है मैं सुट मेरे चला निया तो तू चला दैती मैं कील को इतनी बारी निकला मजा आराम से पुतर तुमारी बात तर सुनके उठी गया है तो गाइस ये काले काले व्लोग कैसे लग रहे हैं आपको सच सच बताना अंधेरे वले है ना वो तो मेरी शकल पर इतना गलो है कि मैं चमक रहूं बाकी काले काले जब बारा रहे होना ना मैं बतारी मेरी ना वीडियो ना बनाए कर दो पुतर तो उठी गया पुतर सोजा सोजा और रोरी से मम्मी उने क्यों क्यों है कियो एक यह आप हमें टाइम नहीं देते हो ऐसे क्या एथ आकर कि कि मम्मी जब से आया आप ही बोलो बैठ आप भी देख करें ना कहीं दिन से यह सब अपनी पतनियों का इतना ध्यान रखते हैं और आप नी मतलब मैं पैसे कमंदा कमंदा मर गया कि पैसे होता है सारा सुख सारा सुख क्या होता है पैसा जगर मैं घर बैटके तू ना मांग तेरी जरूरते तो पूरी हो रही है वो कैसे पूरी हो हम अनुए तो नीविए है नहीं तो लोगे हैं तो टाइम तो जा क्या दूं कितना तो घर में बैठ जैसे अभी बैठे हैं बाचचीत कर लो कुछ यह कह रहें हम यह नहीं कह रहें कि आया जीम से आया सिध्धा फिर आया थोड़ा बैग रखा भार निकल के पारक में फिर सीध्धा सोने की लिए अद bullied मैं मैं सारा दिन एक कम्रे चोथे बान रहे दा मैं मेरा मन करदा आके थोड़ा अधे है गुमा फिरा अपने यारा अंदर कभी दर्ट चलिगा मैं ऐसे थोड़ी करते हैं कि टाइम ही नहीं देते हैं कि कम से कम बाद तो खर लेते हैं और संडे को क्या करता हूं मैं जब अभी जुटी थी मेरी संडे को बताओ अंदर के पुर्ल ममी बैठा नहीं नो दस बजे आने की काले नो दस बजे यह तो चलती रहनी है बाते मैं खाना खालूं खाना खाने के लिए भी आ रहे हैं मेरे साथ कुछ जने चट पर बैठे के खाना खाएंगे हम उसके बाद मैं तुम्हें खाना खाके मिलता हूं और यह यह ऐसी फ्लेशलाइट अगर चलती रहे मैं बोलता रहा मैं अंधा हो जाओंगा गाइस तो गाइस खाना हमने खा लिया है और पिछे से कुलर की आवाज आ रही है बैकरांड में थोड़ा इग्नोर करना और गाइस अपना जो काम है ना चालू हो गया है बंगलों का आप कि प्लस्तर हो गया है यहां पर की तो पूरही हो गया खाना यें यही पैसे प्स Jennifer Şakam देखने में बदा है बाकी सबस्ट देखा तो कृइस होगया है कृच्षu को देखे ज़哪 यह अपना बेडरूम आ गया है गाइस फाइब स्टार फाइव फाइव स्टार यह देखिए पुतर जी सो रहे हैं तो अब बोलना कितना टाइम दिया दरे को यार रहूं पर वाइस निया क्या यह गाइस यह तो बच्चे हैं इनको क्या पता जिंदी का भी बरफी जी आप भी खाना खालो खालो तुसी बम्मी पट्चे डोसा लेका आना अर ने रहां दे रहां ले आना आओ तो गाइस मैं जा रहा हूं तो और वस्देन नहीं लाया मैं जा रहा हूं मार्केट बम्मी के लिए लेने डोसा मैं पुंटा मार दिता है चलना तुमे अब तो आ रही है फटा फटा मतलब इसका मतलब मकसद ये था कि ये भी निरसाद भूमने जाए पेड़ा मसाला डोसा नहीं जाएगा जाला पर अब बिल्कुल खुश हो जेगी क्या पैदल चले या बाइट पर जाना है पैदल जाना क्या देख लो मुझे नहीं पता खोल गाईस हम जड़ा डोसा लेके आते हैं बड़ी वोग तो ऐसे कह रही है कि बड़ी मोटी है तो तो पतली हो जेगी चलके याना नहीं जो अभी खाया है काईज यह सडके तुम देख रहे हो ना जो ऐसे तुट्टी फुट्टी हैं आज कल यहां आप इन सडकों पर भीड लगा करेगी शुबम का घर और तुम्हारा भाई वहां पर जैसे शारुक मन्नत पर चड़के हाथ नहीं लाता एक बार तुम्हारा भाई वहां चड़के एक बार ऐसे हाथ ही ला देगा बस आ जाया करना मिलने देखने कभी भी आना यकी मुझे ऐसा जरूर होगा एक दिन ठीक है बाकिया फ्लेशलाइट बंद कर दो यह नो फोटो की चीजे निचे लंबा पड़के गाइस रात के 11 बज रहे हैं यह देख लो और हमारे मार्केट तब भी खुलिया और हमको मम्मी के लिए मिले हैं इडली डोसा तो खतम हो गया अधा इडली मिली है और हमारा मन वह एक मिल्क बादाम पीने का तो चलो आप उस तो खुलो पहलो तो एडलो ने बंद अटार हुए पी लिया उस्तयु सब्सक्राइट बात या जब हमारी शादी नहीं थी तो आयो इती न यहां तो मैं तरसे मिलने से पहले हाँ पर गर्मी होती थी बहुत उस टाइम दो मिल्क बदाम की बोटले पीगे जारता था और आज तू मेरे साथ आप यहां पर तो आज मैंने तेरे साथ बिता दिया टाइम और यह क्या कह रही है गाईज आपी मेरे को पता चिला कि मैं शोपिंग करने जा रही थी आज कि मेरा मन किया मैं नहीं गई आपके दो तीन अजार उपे बचा दिये इसका मतलब तू कल जाएगी अब वह पांच्छे जार उपे करके आएगी कांट जो आजकी नराजगिया वहीं से दूर करेगी है नहीं जाओंगी नहीं समयदार लड़की आए तो अब घर बंड़ा है उसके उपर लगाने पर से अच्छा मैं तो भी एक एक रुपा रख रिये जोड जोड़गे अच्छा एक एक रुपे अज़ तुन्हें तो नहीं बनाया गरी यह तो मेरी रस हो है उसको समान तो मैं अब होदी ले क्या होले ना से अब घर पोँचने वाले है निल्क बदाम पी लिया टाइम भी बितालिया घरवलों के साथ और मम्मी के लिए इडली भी लेली अब यह निगर ना किया आज करीम वोर क्या रोज घर बेट्ठू एसे ऐसे नहीं तोड़ी देर जाओ उपार मैं यह नहीं कहरे जाओ नहीं जाओ रोगाई नियुक्त आपकरा गया थाओने विए फिट्ता ना कीचलिया मुझे दिखनी रागगे मेरे आखों के अगगे फ्लेश लाइट जल रही है मैं तेरे बरोज से चल रहा हूँ पभी खंबा खंबाएगा तो मैरे को साइड कर लियो मम्मी का इटली सामबर है रेडी अब मम्मी भी खाने वाली है मैंने ना कुलर बंद कर दिया था कि व्लोग में आवाज अच्छे से आए और क्रिश उठ रहा है तो गाईज मैं कुलर को ला रहा हूँ मैंने कुलर चला दिया सब ने खाना खालिया मुम्मी के लिए में ले आया और आप जाने का वक्त हो गया है शायद हमारे है ना तो गाईज अगर आपको यह व्लोग अच्छा लगा होते इसको लाइक करना शेयर करना कमेंट करना और देखते रहो स्वागी व्लोग्स